और अब बात करेंगे रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर के, क्योंकि सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि क्या Putin कुछ बड़ा करने वाले हैं। सवाल ये भी खड़ा हो रहा है कि क्या परमाणु हथियारों का इस्तेमाल भी करने वाले हैं, क्योंकि परमाणु हथियारों की नुमाइश उनके द्वारा की गई थी। अब ऐसे में ये युद्ध क्या आगे और बढ़ेगा?
हिंदुस्तान में दीपोत्सव की धूम है, लेकिन क्या धमाका Putin करने वाले हैं? दिवाली पर क्या रूसी राष्ट्रपति कोई बड़ा बम फोड़ेंगे? इस खौफनाक सवाल की जड़ है Putin का वो जंगी फैसला जिसमें उन्होंने अपने परमाणु हथियारों की नुमाइश की। रूस ने परमाणु मिसाइल दागने का अभ्यास किया। बम बैलिस्टिक क्रूज मिसाइलें सटीकता से दागी गईं। Putin ने परमाणु सेंटर में ड्रिल की मॉनिटरिंग की। ये तैयारी और हथियार अपडेट करना जरूरी है, Putin ने कहा। परमाणु हथियारों का उपयोग केवल अंतिम उपाय है, ये Putin बता रहे हैं। तो क्या वो आखिरी वक्त आ चुका है जब Putin एटमी बम मारकर तहलका मचा देंगे? क्योंकि रूस यूक्रेन जंग बत्तीस महीनों से चल रहा है और रूस ने पूर्वी यूक्रेन के दो शहरों पर कब्जे का दावा किया। दावा किया जा रहा है कि रूसी सेनाएं एक साल में सबसे तेज गति से आगे बढ़ रही हैं। इसके पीछे उसका मनोबल बढ़ना भी वजह है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि North Korea ने रूस में अपने सैनिक भेज दिए हैं।
Ukraine के द्वारा रशिया के मेनलैंड में अमेरिका की दी हुई लॉन्ग रेंज मिसाइल्स के आक्रमण की आशंका को देखते हुए अचानक रशिया ने दोबारा से न्यूक्लियर वॉर ड्रिल की है और टेस्ट करके ये बता दिया है कि मैंने अपनी न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन में बदलाव कर लिया है। Ukraine और अमेरिका दोनों को उन्होंने साफ साफ बता दिया है कि be ready for a nuclear war.
America, Ukraine और दक्षिण कोरिया ने आरोप लगाया है कि North Korea जंग में रूस की मदद कर रहा है। NATO और पेंटागन ने दावा किया कि किम जोंग ने रूस को न केवल हथियार दिए बल्कि अपने दस हजार सैनिक रूस में यूक्रेन के खिलाफ उतार दिए। अमेरिका ने रूस को चेतावनी दी है कि यूक्रेन युद्ध में उत्तर कोरिया अगर शामिल होता है तो यूक्रेन पर अमेरिकी हथियारों के इस्तेमाल की रोक नहीं लगाई जाएगी। क्या इसी आशंका में Putin ने परमाणु हथियारों का जखीरा निकाल लिया है? इसके आगे क्या होगा?
रूस भी आपको ये बता रहा है कि ऐसी बेवकूफ़ी के बारे में सोचना भी मत, क्योंकि हम पूरी दुनिया पर न्यूक्लियर हथियार हम इस्तेमाल कर सकते हैं, पूरी दुनिया को हम बर्बाद कर सकते हैं। तो ये Putin साहब का बड़ा क्लियर संदेश है अमेरिका, और मेरा मानना है कि अमेरिका को ये संदेश मिल गया है।
दुनिया में सबसे ज्यादा परमाणु ताकत में रूस आगे है, उसके बाद अमेरिका, यानी यूक्रेन के कुल साथी मिल जाएं तो रूस पर भारी पड़ सकते हैं। लेकिन Putin ने किम जोंग के साथ ही चीन और ईरान को भी अपने पाले में कर रखा है। अगर ये देश आपस में भिड़े तो विश्व युद्ध के साथ तबाही तय है। Bureau report, Republic Bharat.
और अब खबर उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर से है। उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर में जहां मीटिंग चल रही थी नगरपालिका की, लेकिन इस दौरान हंगामा इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि हाजरा बेगम जो कि चेयरमैन है वो खुद इस मीटिंग को छोड़ करके चली जाती है। क्या हुआ इस एक मिनट की रिपोर्ट में देखिए।
यूपी के शाहजहांपुर के तिलहर नगर पालिका परिषद की तस्वीर है, जहां बोर्ड की बैठक बुलाई गई, लेकिन वो हंगामे की भेंट चढ़ गई। सात महीने के बाद मीटिंग में आउटसोर्सिंग कर्मचारियों की अनियमितताओं को सभासदों ने सवाल पूछा, लेकिन जब चेयरमैन हाजरा बेगम से जवाब नहीं मिला तो उनके विरोधी खेमे के सभासद लामबंद हो गए। उन्होंने कार्यवाही रजिस्टर पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। ई ओ कल्पना शर्मा ने समझाया कि हस्ताक्षर के बाद ही सभासद बैठक में उपस्थित माने जाएंगे। विरोधी खेमे के सभासद सत्येंद्र सिंह, दिलीप सक्सेना, संदीप रस्तोगी, अमित रॉकी ने हस्ताक्षर बाद में करने की बात कहते हुए बैठक शुरू कराने को कहा। इस पर माहौल में तल्खी पैदा हो गई। हंगामा बढ़ा तो चेयरमैन कुर्सी से उठी, बिना किसी से बोले और जवाब दिए, वहां से निकल गई। बाद में ई ओ ने बैठक शुरू कर कई बिंदुओं पर चर्चा कराई, लेकिन आउटसोर्सिंग पर लगे दो सौ अंठावन कर्मचारियों की अनियमितताओं को लेकर कोई उत्तर नहीं मिलने पर सभासद फिर हंगामा करने लगे। Bureau report, Republic Bharat.